हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ रूपाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Cook and Fry में। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ सूजी और बेसन से बना बहुत ही चटपटा और tasty सा नाश्ता। इसको हम बहुत ही कम Oil में बना के तैयार करेंगे और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसे बना के लगभग एक हफ्ते के लिए एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने ले ली है ये आधा cup सूजी। ये बारीक वाली सूजी मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ। आपके पास अगर ये नहीं है तो आप नॉर्मल वाले भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो नॉर्मल सूजी आती है उसे ग्राइंड करके थोड़ी बारीक कर लें। और इसके अलावा हमने लिया है आधा cup बेसन। आपके घर में कोई भी अगर cup या कटोरी हो आप उससे भी नाप सकते हैं। आधा कटोरी बेसन और आधा कटोरी सूजी दोनों इक्वल मात्रा में हमने ली हैं। और मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो से तीन गाजर घिसी हुई, ये छोटी वाली ऑरेंज गाजर है। और हम इसमें डालेंगे आलू। यहाँ मैंने एक आलू लिया है, इसको बारीक घिस लिया है और इसको पानी से धो दिया है, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा स्टार्च हो इसमें से निकल जाए। और अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर ले रहे हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई cup दही। ये नॉर्मल दही है, खट्टा नहीं है। अगर आपके पास खट्टा दही है तो आप वो यूज़ करें, और अगर आपके पास दही नहीं है तो भी ये रेसिपी बन जाएगी। आप बिना दही के भी इसे बना सकते हैं, बट कोशिश करें कि आप इसके अंदर दही ऐड करें, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं पानी थोड़ा-थोड़ा करके। हमें इसका एक बैटर बनाना है। पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें, एक साथ बहुत सारा पानी नहीं डालें। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ बारीक घिसी हुई अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्च और एक छोटा प्याज। प्याज को मैंने इस तरह से छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे इस बैटर में। अभी आप देख सकते हैं ये बैटर जो है हमारा थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा है, तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी। और अब हम इस पानी को कर लेंगे मिक्स। हमें इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। अगर ये बहुत ज़्यादा पतला हो गया तो ये ठीक से कुक नहीं होगा, और अगर ये ज़्यादा गाढ़ा रहा तो ये काफ़ी हार्ड बनेगा। तो बस हमारा जो बैटर है बनके तैयार है। इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे ढक के। तो दस मिनट हो चुके हैं, बेसन और सूजी अच्छे से फूल चुके हैं, पानी एब्जॉर्ब कर लिया है इनने। और अब हम इसके अंदर थोड़े मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें इसमें। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, यहाँ मैं चिली फ्लेक्स यूज़ कर रही हूँ, आप नॉर्मल लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला। आप इसके अंदर चाट मसाला या अपनी चॉइस के कोई भी मसाले इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा लेमन यानी नींबू। नींबू डालने से इसमें बहुत ही अच्छा खट्टा सा फ्लेवर आ जाता है, इसलिए इसके अंदर मैं नींबू डाल रही हूँ। और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। और हाँ, जिस तरह से मैंने यहाँ गाजर और आलू यूज़ की हैं सब्जियों में, आप अपनी चॉइस की कोई भी सब्जियाँ इसमें यूज़ कर सकते हैं।
और अब हम इसके अंदर डालेंगे बेकिंग सोडा। यहाँ एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा मैंने डाला है। इसको मीठा सोडा या खाने वाला सोडा भी कहते हैं और इसे हम डाल के इस बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमारा बैटर बन के तैयार है। अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी इस तरह की एक केक टिन में। अगर आपके पास ये केक टिन इस तरह की नहीं हो तो आप कोई भी और बर्तन यूज़ कर सकते हैं, कोई बड़ी कटोरी वगैरह। और अब हम इसे ग्रीस कर लेंगे ऑयल से अच्छी तरह से। इसको अच्छी तरह से ग्रीस ज़रूर कर लें जिससे कि इसे मोल्ड से बाहर निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये मैंने इस टिन को ग्रीस कर लिया है ऑयल से और अब इस सारे मिक्सचर को इस टिन में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर बहुत सारी वेजिटेबल्स भी हैं जो कि बहुत हेल्दी हैं और हमने जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो भी सारे के सारे बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट्स हैं और इनको अब मैंने थोड़ा सा ऊपर से लेवल कर दिया है और हल्का सा टैप कर दिया है। और अब मैंने ले लिया है एक स्टीमर। ये इडली वाला जो स्टीमर होता है वो है और इसके अंदर पानी डाल के इस तरह से एक स्टैंड रख दिया है। आप चाहे तो कोई कटोरी उल्टी करके भी रख सकते हैं और अब हम इसके अंदर स्टीम बनने देंगे। तो ये देखिए स्टीम बन चुकी है। अब हम इसके अंदर रख देंगे हमारा जो बैटर वाला टिन है वो और इसे हम स्टीम होने देंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो लगभग 10 मिनट हो चुके हैं इसे स्टीम होते हुए। अब हम इसको चेक कर लेंगे। तो इसके लिए सेंटर में मैंने नाइफ़ ऐसे डाल के देखा है कि बैटर अभी पका नहीं है तो हम इसे और स्टीम करेंगे। और अगर इस स्टेज पे पानी थोड़ा कम है तो आप इसके अंदर और पानी ऐड कर दीजिए। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इसके अंदर पानी ख़त्म नहीं होना चाहिए। और 15 मिनट हो चुके हैं लगभग तो ये देखिए नाइफ़ बिल्कुल क्लीन बाहर आया है, यानी कि हमारा जो बैटर था वो बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से ढक्कन के बिना पकाएँगे, जिससे कि ऊपर का जो भी मॉइस्चर है वो हट जाए, क्योंकि ऊपर से काफ़ी गीला था, क्योंकि हमने इसे स्टीम में पकाया था। तो दो मिनट तक ढक्कन हटा के पकाने के बाद ये हमने बाहर निकाल लिया। अब इसको हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। तो लगभग पाँच मिनट बाद ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम एक चाकू को इस तरह से रन करेंगे किनारियों पे, जिससे कि इसे निकालने में आसानी हो और एक प्लेट के ऊपर इस तरह से टैप करते हुए बहुत ही ईजीली ये मोल्ड से बाहर निकल आएगा। तो ये देखिए तैयार है हमारा ये tasty सा नाश्ता। अभी हमें इसको पीसेस में कट करना है। मैं इसके ट्रायंगल्स कट कर रही हूँ, आप अपने चॉइस के कोई भी पीसेस इसके कट कर सकते हैं। और इनको पीसेस में कट करने के बाद अब हम इनको थोड़ा सा ऑयल में फ्राई कर लेंगे। तो अगर आपको इन्हें स्टोर करना है तो आप इसी स्टेज पे लगभग सात दिन तक इसको फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं एक एयर टाइट कंटेनर में। तो ये देखिए अंदर से कितनी बढ़िया तरह से ये कुक हो चुका है। खूब सारी वेजिटेबल्स हैं इसके अंदर बेसन और सूजी के न्यूट्रिएंट्स हैं इसमें और कोई भी अनहेल्दी चीज़ हमने इसके अंदर नहीं ऐड की है। तो अब हम इसको हल्का सा शैलो फ्राई कर लेते हैं। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मैं आज शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ हमने ले लिया है एक पैन, इसके ऊपर दो से तीन छोटा चम्मच हम इसके ऊपर डालेंगे ऑयल और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी राई। आप चाहें तो इसके ऊपर जीरा वगैरह भी डाल सकते हैं और इसको अगर अच्छा सा कलर देना है आपको तो आप इसके अंदर डालें हल्दी और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। और अब मैं इस तरह से ये पीसेस जो हैं इसके ऊपर रख दूंगी और अब हमें इन पीसेस को चारों तरफ से सेक लेना है अच्छी तरह से, जिससे कि इन पे बहुत ही बढ़िया सा कलर आ जाएगा। और इस तरह से मैं इनको मूव कर दे रही हूँ जिससे कि जो ऑयल है वो इनमें अच्छे से लग जाए और ये बढ़िया तरह से सिक के तैयार हो जाएं। तो इस तरह से पलटते हुए आप इन्हें सेक लें हर तरफ से। और गैस की फ्लेम जो है हमने मीडियम रखी है इनको सेकते टाइम। बहुत ही थोड़ा ऑयल लगता है इनको सेकने में और ये सेकने के बाद बहुत ही ज़्यादा tasty लगते हैं किसी भी टाइप की चटनी या केचप के साथ। तो ये देखिए सब तरफ से मैंने इनको सेक लिया है, बहुत ही बढ़िया तरह से ये क्रिस्पी हो गए हैं बाहर से, इनका कलर भी बहुत बढ़िया आ गया है। तो बस हमें इसी स्टेज पे इनको इस पैन से निकाल लेना है। तो यहाँ मैंने एक प्लेट ले ली है और इन पीसेस को मैं इस प्लेट में निकाल ले रही हूँ। लग रहा है ना देखने में बहुत ही ज़्यादा tasty और खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलिशियस है ये। तो आप भी इस रेसिपी को बना के ट्राई कीजिए और जैसा कि मैंने बताया आप इसको पहले से बना के रख सकते हैं और जब भी आपको भूख लगे आप इसे सेक के खा सकते हैं। तो आपको हमारी आज की ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।